Welcome to inspire physics classes friends. मैं आज आपके लिए लेकर के आया हूँ Tapmiti पर एक और लेक्चर। यह हमारा Tapmiti पर लेक्चर नंबर दो है। इसके अंदर हम बात करेंगे सेवन नंबर टॉपिक पर। दोस्तों मैं से जो इससे पहले वाले छः टॉपिक्स हैं उसके बारे में इससे पहले वाले जो Tapmiti पर पहला लेक्चर है उसमें डिस्कस कर चुका हूँ। तो दोस्तों आप उस वीडियो को देख लीजिए, उसकी जो लिंक है वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। और देखते हैं आज के हमारे Tapmiti के सेवन टॉपिक्स Tapmiti यानी thermometry. तो दोस्तों Tapmiti क्या होती है देखते हैं। भौतिक विज्ञान की जिस शाखा के अंतर्गत ताप को मापा जाता है Tapmiti यानी thermometry कहला जाता है, और जिस उपकरण को ताप मापने के लिए प्रयुक्त करते हैं उसे तापमापी कहा जाता है। देखिए दोस्तों विज्ञान की जिस शाखा के अंदर अपने ताप को मापते हैं यानी ताप का मान ज्ञात किया जाता है उसे तापमिति कहते हैं। और जिस युक्ति से यानी जिस यंत्र से या जिस उपकरण से ताप को यानी ताप का मापन किया जाता है, ताप को मापा जाता है, उसे अपन तापमिति यानी थर्मोमीटर कहते हैं, तापमापी या थर्मोमीटर। तापमापी के लिए पदार्थ की किसी ऐसे गुण का उपयोग किया जाता है जो ताप के साथ निरंतर और नियमित रूप से बदलता है, और विभिन्न पदार्थों के तापमापक तथा उन पर आधारित तापमापी निम्न है। देखिए दोस्तों जो तापमापी होती है उनको बनाने बनाते समय उसके अंदर जिस पदार्थ का उपयोग किया जाता है उसके एक गुण को यानी कि एक ऐसा गुण होता है जो ताप के साथ निरंतर और नियमित रूप से बदलता है, यानी समरूप रूप से चेंज होता है। तो देखिए तो जो जिस प्रकार मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जो हमारा मरकरी से जो तापमापी बनाई जाती है उसको बनाते समय उसको वॉल्यूम को ध्यान में रखकर बनाया जाता है, यानी कि उसका जो वॉल्यूम होता है वो temperature के साथ नियमित रूप से यानी कि है समरूप रूप से परिवर्तित होता है, यानी ताप के साथ ताप के साथ जो मरकरी का वॉल्यूम होता है उसमें समरूप प्रसार होता है, यानी समान रूप से फैलती है। तो यानी कि जो तापमापी होती है उसे जो अपन temperature निकालते हैं उसका मैं आपको सूत्र बता देता हूँ। दोस्तों सर्व सबसे पहले अपन यानी किसी भी जिस पदार्थ का यूज किया जाता है जो उसका विशेष गुण होता है उस विशेष गुण के मान को, जैसे कि मरकरी के अंदर जो वॉल्यूम होता है उसको पहले तो जो हिमांक बिंदु होता है यानी जीरो डिग्री सेल्सियस पर उसको नोट कर लेते हैं, जीरो डिग्री सेल्सियस पर नोट कर लेते हैं। और उसके बाद उसका जो भाप बिंदु होता है यानी सौ डिग्री सेल्सियस है उस पर उसके वॉल्यूम को नोट कर लेते हैं। और उसके बाद में जिस temperature पर हमें यानी जिस temperature को हमें ज्ञात करना है उस temperature पर उसके वॉल्यूम को नोट कर लेते हैं, यानी कि वी थीटा।
तो इन वॉल्यूम को अंदर एक सूत्र होता है, उसके अंदर इनपुट करने पर हमारा जो temperature तो होता है वो ज्ञात हो जाता है। तो उसका सूत्र होता है temperature का, यानी थीटा बराबर होता है जो हमने इसी temperature पर उसका वॉल्यूम ज्ञात किया था उसके अंदर से उसका जो हिमांक बिंदु वाला जो वॉल्यूम होता है उसको घटा देते हैं, यानी जीरो डिग्री सेल्सियस वाला। और नीचे जो इनका भाप बिंदु का और हिमांक बिंदु के वॉल्यूम में अंतर होता है उसको लिखा जाता है। यानी कि जो 100 डिग्री सेल्सियस पर हमने निकाला था आयतन, उसके अंदर से हिमांक बिंदु वाला आयतन को निकाल देते हैं और इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं 100 डिग्री सेल्सियस से। फिर जो हमारा जो मान निकल कर के आएगा वो हमारा जो temperature होगा उसी का मान होता है। दोस्तों यदि हमें किसी धातु का उपयोग किया जाता है तो धातु को उपयोग इस आधार पर किया जाता है कि जो धातु का जो प्रतिरोध होता है वह ताप के साथ नियमित रूप से बदलता है, यानी बढ़ता है। तो जो वॉल्यूम होता है उसके अंदर वहाँ पर उसका जो रेजिस्टेंस होता है, प्रतिरोध, उसको लिखा जाता है। उसको भी इसी प्रकार से निकाला जाता है, यानी कि पहले हिमांक बिंदु पर उसका प्रतिरोध निकाला जाता है, फिर उसका 100 डिग्री सेल्सियस पर प्रतिरोध निकाला जाता है। फिर जिस ताप का मान यानी जिस temperature का मान हमें निकालना होता है, यानी मान लो थीटा, उस पर निकाल लिया जाता है। फिर इस सूत्र के अंदर इन तीनों मानों को इनपुट करने पर जो हमारी वैल्यू प्राप्त होती है वही हमारे temperature की होती है। दोस्तों कोई भी तापमापी हो उसके अंदर इसी सूत्र का उपयोग किया जाता है। एक बार फिर से देख लेते हैं कि ये सूत्र होता है, यानी ताप को मापने के लिए सबसे पहले अपन उसी ताप पर उसका वॉल्यूम निकालते हैं, यानी उसी कोई भी वॉल्यूम हो चाहे प्रतिरोध हो, जिसका मान परिवर्तित परिवर्तित होता है उसी को निकालते हैं। तो पहले जो थीटा वाला होता है उसको रखते हैं और इसमें से हिमांक वाला माइनस कर देते हैं जीरो डिग्री सेल्सियस वाला। फिर नीचे 100 डिग्री सेल्सियस वाले में से जीरो डिग्री सेल्सियस वाले को ही माइनस करते हैं और मल्टीप्लाई करते हैं 100 से। दोस्तों ये सूत्र आगे बहुत ही यूज होगा। अब बात करते हैं अपन तापमापी के विभिन्न प्रकारों के, जो विभिन्न पदार्थों से बनाई जाती हैं। तो पहली है द्रव तापमापी यानी लिक्विड लिक्विड थर्मोमीटर। वे तापमापी जिनमें ताप तापमापी पदार्थ के रूप में द्रव्य लिया जाता है, द्रव तापमापी कहलाते हैं। जैसे द्रव्य जैसे है पारा तापमापी तथा एल्कोहल तापमापी। दोस्तों पारा तापमापी के बारे में मैंने आपको बता दिया। जो पारा तापमापी होती है उसके अंदर उसका जो आयतन होता है वो समरूप रूप से प्रसार होता है, यानी ताप वृद्धि होने पर आयतन में समरूप प्रसार होता है। इसी सिद्धांत के आधार पर पारा तापमापी को बनाया जाता है और इसका जमाव बिंदु होता है माइनस उनचालीस डिग्री सेल्सियस और क्वथनांक होता है तीन सौ सत्तावन। देखिए दोस्तों, जो जिस पदार्थ का जमाव बिंदु और क्वथनांक होता है उसी के बीच का जो temperature होता है उसका मान उसे ज्ञात किया जा सकता है। यानी जो पारा तापमापी होता है उसे अपन माइनस सैंतीस डिग्री का temperature नहीं ज्ञात कर सकते, क्योंकि यह इसकी जो परास होती है इसके मध्य में नहीं आता। तो इसकी परास होती है वो ओनली माइनस उनचालीस डिग्री सेल्सियस से तीन सौ सत्तावन डिग्री सेल्सियस होती है। इसीलिए दोस्तों इसके जो परास होती है इनके बीच के होती है।
अब है एल्कोहल तापमापी, यानी शून्य से कम ताप नापने के लिए, जिस यानी शून्य से जो कम ताप होता है उसको मापने के लिए एल्कोहल तापमापी का उपयोग किया जाता है। क्योंकि दोस्तों इसका जो जमाव बिंदु होता है वो माइनस एक सौ तीस डिग्री सेल्सियस होता है और क्वथनांक होता है अठहत्तर डिग्री सेल्सियस, इसलिए इसकी परास हो जाती है माइनस एक सौ तीस डिग्री सेल्सियस तक। देखिए दोस्तों, यदि अपन को माइनस का 110 डिग्री सेल्सियस temperature ज्ञात करना हो तो अपन इसको पारा जो तापमापी होती है उसे नहीं निकाल सकते, क्योंकि इसकी परास ये होती है। इसलिए जो एल्कोहल तापमापी होती है उसका प्रयोग नेगेटिव यानी कि शून्य से कम ताप मापने के लिए सामान्यतः इनका प्रयोग किया जाता है, और शून्य से ऊपर का जो ताप मापने के लिए अपन प्रयोग करते हैं वो होती है पारा तापमापी का। इसलिए हमारे जो पास डॉक्टर के जो पास ताप तापमापी होती है यानी थर्मोमीटर होता है वो होता है पारा से जो बनी हुई तापमापी होती है वही होती है। आगे पढ़ेंगे अपन गैस तापमापी के बारे में। गैस का ताप बढ़ाने के से उसके दाब और आयतन दोनों में परिवर्तन होता है। देखिए दोस्तों, यदि गैस का अपन ताप बढ़ाते हैं तो उसका दाब भी बढ़ता है यानी प्रेशर भी बढ़ता है और आयतन भी। लेकिन दाब तथा आयतन में यदि किसी एक को कांस्टेंट यानी नियत रख लिया जाए तो दूसरे में जो परिवर्तन होगा उससे अपन उसके ताप का मापन कर सकते हैं। और गैस के ऊष्मीय प्रसार के गुणों का उपयोग करके तापमापी की रचना की जाती है। और गैस तापमापी, जिसे अपन गैस तापमापी कहते हैं, गैस तापमापी दो प्रकार की होती हैं। देखिए दोस्तों, जो गैस तापमापी होती है, जो गैस का जो आयतन और प्रेशर होता है दोनों ताप के साथ परिवर्तित होते हैं। लेकिन इसकी जब तापमापी बनाई जाती है तो आयतन या दाब में से किसी एक को नियत रख लेते हैं तो जो ओनली जो एक मान बचता है वही परिवर्तित होता है, उसी के परिवर्तन के आधार पर उसकी तापमापी को हम बनाते हैं। तो पहली है नियत आयतन गैस तापमापी। दोस्तों इसके अंदर अपन आयतन होता है उसको नियत रखते हैं, यानी यदि किसी गैस का आयतन भी नियत रखकर उसके ताप में परिवर्तन करने पर उसके दाब में दाब भी यानी परिवर्तित होता है, तो इसी गुण के आधार पर अपन जो नियत आयतन पर गैस तापमापी होती है उसका निर्माण करते हैं। यानी कि किसी गैस का अपन वॉल्यूम जो आयतन होता है वो नियत रख दे, यानी किसी नियत आयतन वाली बॉक्स के अंदर उस गैस को डाल दें। यदि उसका temperature बढ़ाया जाएगा तो उसका जो प्रेशर होता है वो भी temperature के साथ सम नियत रूप से बढ़ता है, यानी उसके समानुपाती होता है पी समानुपाती टी। और इसी संबंध को ध्यान में रखकर अपन नियत आयतन पर गैस तापमापी बनाते हैं। और दोस्तों इससे जो temperature ज्ञात करने का सूत्र होता है वो ये होता है, यानी कि पहले अपन उसका प्रेशर निकालते हैं जिस ताप को हमें निकालना है, यानी थीटा प्रेस थीटा ताप पर उसका प्रेशर निकाल लेते हैं और फिर उसके हिमांक बिंदु पर यानी जीरो डिग्री सेल्सियस पर निकाल लेते हैं और उसके क्वथनांक बिंदु पर यानी भाप बिंदु पर सौ डिग्री सेल्सियस पर उसका प्रेशर निकाल लेते हैं। और वो मैंने जो आपको सूत्र बताया था उसके अंदर इसको उनपुट के दिया जाता है और हमारा temperature ज्ञात हो जाता है। वो सूत्र मैं आपको फिर बताती हूँ दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये होता है यानी कि पहले जिस temperature पर हमें, यानी जिस temperature को हमें ज्ञात करना है उस पर उसके प्रेशर को निकालेंगे यानी पी थीटा, और इसके अंदर से अपन जो जीरो डिग्री वाला है वो घटा देंगे यानी हिमांक बिंदु वाला घटा देंगे, और नीचे अपन जो सौ डिग्री सेल्सियस में से यानी कि जो दाब होता है हिमांक बिंदु वाला वो घटा देते हैं, इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं सौ से। इसी सूत्र के द्वारा इसका भी temperature निकाला जाता है। और दोस्तों यह जो संबंध होता है यह दाब नियम या ग्लूसे के नियम कहा जाता है। ये जो पी समानुपाती टी वाला संबंध होता है इसको दाब नियम भी कहते हैं। दोस्तों इसको अपन उष्मागतिकी वाले चैप्टर में विस्तार से पढ़ेंगे। ओनली आप अब इस यहाँ पर तो आप यही याद रखो जो संबंध होता है यह दाब नियम भी कहलाता है। यानी कि एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो नियत आयतन वाली गैस तापमापी होती है वह किस नियम पर आधारित होती है, तो दोस्तों वो होती है दाब नियम पर या गैलुसेक के नियम पर। दोस्तों ये आपको याद रखना है। अब पढ़ेंगे अपन नियत दाब वाली। दोस्तों नियत दाब वाली भी वैसे बनाई जाती है, यानी कि इसके अंदर अपन दाब को नियत रखकर आयतन के आयतन में जो प्रसार होता है ताप के साथ उसको ध्यान में रखकर इसके मान को नोट किया जाता है। तो उसके अंदर हमें आयतन को नियत रखकर प्रेशर के मान को नोट कर रहे थे, और यहाँ पर अपन प्रेशर के मान को नियत रखकर जो आयतन का मान हमारा परिवर्तित होगा उसको नोट करके अपन जो temperature होता है उसके मान को निकाला जाता है। अब पढ़ेंगे अपन प्लेटिनम प्रतिरोध। देखिए दोस्तों इसमें एक बात तो याद रखना, इसमें ये बात पूछी जाती है जो ये संबंध होता है वी समानुपाती टी यानी आयतन temperature के समानुपाती होता है। यह जो इक्वेशन होती है यानी यह जो संबंध होता है उसे बोल, बोलते हैं चार्ल्स नियम। तो दोस्तों ये पूछा जाता है तो नियत दाब वाली गैस तापमापी होती है वह चार्ल्स नियम पर आधारित होती है, यानी चार्ल्स नियम को ध्यान में रखकर यह तापमापी बनाई जाती है। यानी कि इसकी जो क्रियाविधि होती है वह इसी सिद्धांत पर आधारित होती है। आगे पढ़ेंगे अपन प्लेटिनम प्रतिरोध तापमापी। यह हमारी इस तापमापी के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों ये मैंने आपके धातु के बारे में पहले ही बताया था कि इसके अंदर अपन जो प्रतिरोध होता है उसको ध्यान में रखकर बनाते हैं, यानी कि जो विद्युत का प्रतिरोध होता है वो ताप बढ़ने के साथ बढ़ता है। इसी गुण को ध्यान में रखकर जो धातु से यानी प्लेटिनम एक ही धातु ही है तो उसे जो तापमापी बनाई जाती है वो प्रतिरोध यानी रेजिस्टेंस को ध्यान में रखकर बनाई जाती है। तो इसमें मैंने आपको बताया था फॉर्मूला भी इसमें डिवाइड कर वो दर्शाया गया है कि पहले अपन जीरो डिग्री सेल्सियस यानी हिमांक बिंदु पर उसके प्रतिरोध को निकालते हैं, फिर जिस ताप पर हमें जिस ताप को निकालना है उस ताप पर उसका प्रतिरोध निकाल लेते हैं, और जो ताप में वृद्धि हुई है यानी कि ऊपर मैंने बताया था कि यानी कि जिस ताप पर हमें निकालना है और हिमांक बिंदु का जो प्रतिरोध होता है उसके अंतर को ज्ञात किया जाता है। और ये जो समानुपाती होते हैं ये होता है हिमांक बिंदु का जो प्रतिरोध होता है उसके समानुपाती। देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा जो ताप गुणांक होता है उसको डिवाइड किया गया है, तो इसको ताप गुणांक का जो हमारा सूत्र होता है वो होता है अल्फा बराबर R R theta minus R naught upon R naught theta. दोस्तों ये आर थीटा होता है, ये हमारे जिस temperature को हमें ज्ञात करना होता है उस पर हमारा प्रतिरोध होता है। और ये जो आर जीरो से दर्शाया गया है ये हमारा हिमांक बिंदु पर प्रतिरोध होता है। और नीचे जो थीटा है ये हमारा जो temperature होता है मैंने ज्ञात किया वो होता है। और ये जो आर थीटा होता है ये हिमांक बिंदु पर प्रतिरोध होता है। तो इसकी जो डेरिवेशन है वो ये होती है कि जो हमारा जो हिमांक बिंदु और जिस temperature को हमें निकालना है उसके जो प्रतिरोध में परिवर्तन होता है वह हिमांक बिंदु का जो प्रतिरोध होता है उसके समानुपाती होता है और जो temperature होता है उसके भी समानुपाती होता है। यदि इन दोनों इक्वेशन को एक साथ लिखा जाता है तो हमारी इक्वेशन ये बनती है, और यदि इस समानुपाती इस चिन्ह को उठाया जाता है तो हम एक अल्फा स्थिरांक लगाते हैं, समानुपाती स्थिरांक, इसी को अपन प्रतिरोध का ताप गुणांक कहते हैं। यदि दोस्तों यहाँ पर वॉल्यूम होती है, यदि दोस्तों यहाँ पर वॉल्यूम होती है तो इसको अपन आयतन का ताप गुणांक बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर यदि अपन जो पर, जो धातु होती है उसके प्रतिरोध को ध्यान में रखकर पर ताप का मान ज्ञात करते हैं तो इसको प्रतिरोध का ताप गुणांक कहा जाता है। और बल्कि जो ताप गुणांक का जो सूत्र होता है वो हमेशा एक ही होता है, वो यही होता है, यानी कि जो अंतर होता है हिमांक और जिस ताप पर हमें उस वॉल्यूम यानी कि प्रतिरोध को ज्ञात करते हैं उसका और हिमांक बिंदु का प्रतिरोध और ताप का इंटू का जो अनुपात होता है वही हमारे ताप गुणांक के बराबर होता है। ताप गुणांक का जो मात्रक होता है वो होता है सेल्सियस इनवर्स यानी यानी कि केल्विन इनवर्स, या इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं वन अपॉन डिग्री सेल्सियस और वन अपॉन केल्विन। तो ये इनके मात्रक होते हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनको याद कर लेना। आगे हम पढ़ेंगे ताप युग्म तापमापी। देखिए जो ताप युग्म तापमापी होती है यह सीबेक प्रभाव पर आधारित होती है। देखिए दोस्तों सीबेक प्रभाव के बारे में अपन हमारे जो तापमापी का लेक्चर होगा उसके बारे में पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर हमें इसको बात को यहाँ पे यानी नोट कर लेना कि जो ताप ताप युग्म तापमापी होती है वह सीबेक प्रभाव पर आधारित होती है। और सीबेक प्रभाव के अनुसार जब दो असमान धातुओं के युग्म को की संधियों को विभिन्न तापों पर रखते हैं तो एक संधि से दूसरी संधि की ओर धारा प्रवाहित होती है। दो धातुओं जैसे एंटीनी और बिस्मिथ, एंटीमनी और बिस्मिथ के मोटे तारों को मोड़कर एक बंद परिपथ बनाया जाता है और इस युग्म को दोनों संधियों को भिन्न भिन्न तापों पर रखा जाता है तो युग्म में एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। इसे ताप विद्युत वाहक बल कहते हैं। जो धातुओं के युग्म जो धातुओं से बना है, बना यह युग्म ताप युग्म कहलाता है। यदि इसकी एक संधि बर्फ से जीरो डिग्री सेल्सियस तथा दूसरी अज्ञात ताप थीटा डिग्री सेल्सियस पर रखी जाए तो ताप युग्म में उत्पन्न ताप विद्युत वाहक बल का मान निम्न समीकरण से निकाला जाता है। देखिए दोस्तों, ये जो सीबेक प्रभाव होता है ये हमारे ये होता है, यानी जब दो भिन्न भिन्न धातुओं की संधि को अपने किसी temperature पर रखते हैं, यानी कि मान लो ये बिस्मिथ है और ये ये एंटीमनी है, इनकी जो धातुओं का ये जो संधि होती है यानी कि जोड़ होता है, इसको अपन किसी temperature पर रखते हैं तो ये भिन्न भिन्न धातु होने के कारण इसके अंदर एक धारा का प्रवाह होता है, यानी कि एक विद्युत वाहक यानी जो हमारा होता है बल होता है विद्युत वाहक बल, वह उत्पन्न होता है, उसको अपन विद्युत वाहक बल बोलते हैं, यानी कि एक इसके अंदर जो वाहक बल होता है वह उत्पन्न होता है। और तो हमारा जो ये ताप मापी बनाई जाती है वो इस प्रकार बनाई जाती है कि जो धातुएँ की जो छड़ें होती हैं उनको मोड़ करके आपस में जोड़ दिया जाता है, यानी कि एक एंटीमनी की धातु है और इसे बिस्मिथ की धातु से जोड़ दिया जाता है। जो इसकी एक संधि होती है इसको अपन जीरो डिग्री सेल्सियस पर तथा दूसरी को अज्ञात ताप यानी थीटा पर रखा जाता है, इसको डिग्री सेल्सियस पर, इसको ताप पर। तो इसके अंदर यानी धारा उत्पन्न होती है, यानी एक जो विद्युत वाहक बल होता है वह उत्पन्न होता है। तो ये जो विद्युत वाहक बल है इसको अपन बोलते हैं ताप युग्म विद्युत वाहक बल या, और इसको जो अपन ज्ञात करते हैं इसको निम्न सूत्र से निकाला जाता है। तो ये होता हमारा ये सूत्र है E is equal to alpha theta plus एक बटे दो बी थीटा स्क्वायर। यहाँ पर ए व बी नियतांक यानी इनका मान यानी धातु होती है उनके लिए अलग अलग होता है, यानी नियत नियत होता है। और युग्म उत्पाद उत्पन्न ताप विद्युत वाहक बल का मान एक सुग्राही विभवमापी द्वारा नापकर अज्ञात ताप थीटा ज्ञात कर सकते हैं। अब हमारा विकिरण तापमापी, देखिए जो विकिरण तापमापी होता है यह हमारे स्टीफन के नियम पर आधारित होता है और इससे दूर स्थित बहुत अधिक ताप को मापा जा सकता है, जैसे सूर्य का ताप, इससे प्राय 80 डिग्री सेल्सियस से ऊंची ताप का मान ज्ञात किया जा सकता है। और यह दोस्तों स्टीफन का जो नियम होता है वह हमारे होती है, इसके अनुसार उच्च ताप पर किसी वस्तु से उत्सर्जित जो विकिरण की मात्रा होती है वह इसके परम ताप के चतुर्थघात के समानुपाती होती है। देखिए दोस्तों इसके बारे में अपन ऊष्मागतिकी का जो हमारा चैप्टर होगा उसी के अंदर पढ़ेंगे। यहाँ पर हमें याद रखनी है कि जो विकिरण तापमापी होती है वह स्टीफन के नियम के पर आधारित होती है और इससे अपन जो बहुत दूर यानी कि अधिक ताप को माप किया जा सकता है, जैसे कि सूर्य का temperature होता है यानी कि अस्सी आठ सौ।
डिग्री सेल्सियस से ऊँची ताप को इसे मापा जा सकता है। और जो स्टीफन का नियम वो नियम होता है, उसकी यहाँ पर जो थ्योरी है वो हमें यहाँ पर दी गई है कि इसके अंदर जो कोई भी वस्तु होती है उसे उत्सर्जित जो विकिरण होती हैं, उत्सर्जित विकिरण होती हैं, यह इसके temperature की चतुर्थ घात के समानुपाती होती हैं। यानी कि जो विकिरण होती है इसके temperature की चतुर्थ घात के समानुपाती होती है। और यहाँ पर जो समानुपाती स्थिरांक होता है वह है अल्फा ही होता है, स्टीफन नियतांक। और इसी सूत्र के जो यह नियम होता है इसी को ध्यान में रखकर जो हमारी जो विकिरण तापमापी होती है इसका निर्माण किया जाता है। तो दोस्तों याद रखना, जो विकिरण तापमापी होती है यह स्टीफन के नियम पर आधारित होती है और जो हमारी ताप युग्म तापमापी होती है यह सीबेक प्रभाव पर आधारित होती है। इसको मैंने आपको बता दिया सीबेक प्रभाव में क्या होता है। सीबेक प्रभाव में यानी दो छड़ें होती हैं और अलग अलग धातुओं की होती हैं, उनके जो जोड़ होते हैं इनको एक अपन हिमांक यानी temperature होता है यानी जीरो डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है और दूसरे को अज्ञात temperature पर। तो फिर ऐसे रखने पर इसके अंदर धारा प्रवाहित होती है और एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। उस विद्युत वाहक बल को ताप विद्युत वाहक बल कहा जाता है और उसको इस सूत्र के आधार पर इस सूत्र में रखा जाता है और ये थीटा का मान होता है इसको अपन इस इक्वेशन से निकाल लिया जाता है। और यहाँ पर एल और बी नियतांक होती है और जो विकिरण तापमापी होती है यह स्टीफन के नियम पर आधारित होती है, मैंने आपको पढ़ा दिया है। और जो स्टीफन का नियम है इसको अपन आगे बढ़ेंगे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमें नीचे एक इंडेक्स दी हुई है, इसके अंदर हमें जो विभिन्न प्रकार की तापमापी है उनके परास के बारे में बताया गया है। देखिए दोस्तों, जो इनका सूत्र होता है वो तो सभी का एक ही होता है, लेकिन फ़र्क कितना होता है कि यानी कि जिसको लंबाई को ध्यान में रखकर बनाया जाता है उसमें लंबाई का मान रखा जाता है, जिसके अंदर प्रेशर को ध्यान में रखकर रखा जाता है उसमें प्रेशर का मान इनपुट किया जाता है, और जिसमें वॉल्यूम को ध्यान में रखकर बनाया जाता है उसमें वॉल्यूम का मान इनपुट किया जाता है। लेकिन इनकी जो परास होती है वह भिन्न भिन्न होती है। जो इंडेक्स में यहाँ पर हम इनके बारे में पहले पढ़ भी चुके हैं, लेकिन इनको दोबारा से रिवाइज करने के लिए इंडेक्स बनाई गई है। तो हम देखते हैं जो पारा होता है उसकी परास होती है माइनस उनचालीस से तीन सौ साठ डिग्री सेल्सियस, और जो एल्कोहल होती है उसकी होती है माइनस एक सौ दस डिग्री सेल्सियस तक। यानी कि इसके अंदर अपन जो नेगेटिव temperature होता है उसका मान ज्ञात करने के लिए एल्कोहल का उपयोग किया जाता है। अब है गैस तापमापी, यानी कि है गैस तापमापी नियत आयतन या नियत दाब पर, तो इनका टेम फॉर्मूला होता है। यदि अपन आयतन को नियत रखते हैं तो इस पहले वाले फॉर्मूले का उपयोग किया जाता है, यदि प्रेशर को इन वो स्थिर किया जाता है तो अपन वॉल्यूम वाला फॉर्मूला यूज करते हैं। इनके जो परास होती है दोस्तों वो बहुत कम होती है, तो इनको हमें याद करने की आवश्यकता नहीं होती है। तो इनके अंदर तो गैस होती है वो अलग अलग गैस के लिए इनकी परास अलग अलग होती है, तो हमें नीचे दी हुई है यहाँ पर। जो हमारी हाइड्रोजन होती है उसके लिए जो परास होती है वो होती है माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से पाँच सौ डिग्री सेल्सियस तक। जो नाइट्रोजन गैस से जो तापमापी बनाई जाती है उसकी जो परास होती है यानी कि वह अधिक पॉजिटिव मान यानी ज़्यादा temperature को भी ज्ञात कर सकती है, यानी सोलह सौ डिग्री सेल्सियस तक के temperature को भी इसे ज्ञात किया जा सकता है। देखिए दोस्तों जो हीलियम होती है उसमें हमें याद रखना है कि यह सबसे यानी कि यह अधिक नेगेटिव मान को भी नोट कर सकती है, यानी temperature के माइनस दो सौ अड़सठ डिग्री सेल्सियस तक के temperature को भी ज्ञात किया जा सकता है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस तापमापी से अपने जो जीरो डिग्री से जीरो केल्विन परम ताप होता है उससे निम्न ताप को नोट किया जा सकता है, ज्ञात किया जा सकता है, तो वो होती है हमारी हीलियम गैस की तापमापी, क्योंकि हीलियम गैस की जो तापमापी होती है उससे अपने माइनस दो सौ अड़सठ डिग्री सेल्सियस तक के temperature को नोट किया जा सकता है। और देखिए दोस्तों प्लेटिनम प्रतिरोध तापमापी होती है उससे अपन इतना नापते हैं, और जो ताप युग्म तापमापी होती है उससे भी माइनस दो सौ से बारह सौ डिग्री सेल्सियस तक के temperature को नोट किया जाता है। और इनके जो फॉर्मूला है वो उसके बारे में मैंने आपको बता दिया है, यानी कि सभी में एक ही फॉर्मूला यूज होता है, बस इनके अंदर जो इनपुट मान रखते हैं वो इनके गुण के आधार पर अलग अलग रखा जाता है। अब हमारे जो इस लेक्चर में जो लास्ट है यानी कि कुछ महत्वपूर्ण तथ्य दिए हुए हैं उनको आपको याद रखना है, इनसे एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। यानी माइनस चालीस डिग्री ताप पर सेल्सियस एवं फ़ारेनहाइट तापमान का पाठ्यांक समान होता है। देखिए दोस्तों यदि हमें किसी ताप को सेल्सियस में या फिर फ़ारेनहाइट में ज्ञात करते हैं तो ऐसा यानी कि माइनस चालीस डिग्री का जो temperature होगा वह फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों में बराबर होता है, यानी चालीस डिग्री सेल्सियस होता है वह माइनस चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट यानी एफ के इक्वल होता है। और है अगला, एक केल्विन से नीचे ताप मापने के लिए चुंबकीय तापमापी का उपयोग किया जाता है, यह क्यूरी नियम पर आधारित होती है। देखिए दोस्तों यह जो हमारी तापमापी होती है इनसे अपने अधिकतम temperature होता है वो माइनस दो सौ अड़सठ डिग्री सेल्सियस ही नाप सकते हैं, वो भी होती है हमारी हीलियम ताप गैस तापमापी। लेकिन इससे यानी कि है एक के का मतलब है यानी एक किलो यानी हज़ार डिग्री सेल्सियस माइनस हज़ार डिग्री सेल्सियस का अगर temperature हमें ज्ञात करना हो तो उसके लिए हम चुंबकीय तापमापी का उपयोग करते हैं, वो क्यूरी नियम पर आधारित होती है। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी हमको पॉइंट को याद रखना है।
अगला है, पारा तापमापी में गोलाकार बल्ब की अपेक्षा बेलनाकार बल्ब ज़्यादा संवेदनशील होता है। देखिए दोस्तों, जो गोलाकार होती है उसके अंदर अधिक temperature पर temperature जो परिवर्तित होता है उसका मान नोट करने में हमें दिक्कत होती है, तो हमारी जो इसको जो बेलनाकार जो नली होती है उसके अंदर रखा जाता है, जिसमें थोड़ा भी temperature जो वॉल्यूम होती है इसमें यानी वॉल्यूम के अंदर थोड़ा भी परिवर्तित होने पर उसको अपन अधिक आसानी से ज्ञात कर सकते हैं, क्योंकि यह अधिक ऊंचाई तक मरकरी होती है वो चली जाती है। थोड़ा सा वॉल्यूम भी बढ़ने से यह अधिक ऊंचाई पर जाने के कारण इसको बेलनाकार में ज्ञात किया जाना आसान होता है, यानी ज़्यादा संवेदनशील होती है। तो हम कह सकते हैं कि जो पारा तापमापी में गोलाकार बल्ब की अपेक्षा बेलनाकार बल्ब ज़्यादा संवेदनशील होता है। अब है उच्च क्वथनांक एवं नियत रेखीय प्रसार गुणांक अल्फा के कारण प्लेटिनम का प्रयोग प्रतिरोध तापमापी में किया जाता है। अब है माइनस दो सौ डिग्री से नीचे ताप पर नाइट्रोजन एवं हाइड्रोजन द्रवीभूत होने लगते हैं, इसलिए इसे नीचे तापमान मापने के लिए हीलियम का प्रयोग किया जाता है। देखिए दोस्तों, मैंने बताया कि माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से नीचे अपन नाइ-, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से जो temperature वो नहीं ज्ञात कर सकते, इससे नीचे ताप ज्ञात करने के लिए हीलियम का प्रयोग किया जाता है। और दोस्तों जो न्यूनतम संभव ताप होता है वो होता है माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह डिग्री सेल्सियस। यही कारण है कि निरपेक्ष पैमाने पर किसी पिंड का ताप कभी भी ऋणात्मक नहीं माना जाता। देखिए दोस्तों, जो ये पैमाना होता है इस जो temperature को अपन परम शून्य ताप ही कहते हैं। परम शून्य ताप होता है यानी zero degree kelvin, zero kelvin बोलते हैं, यहाँ पर डिग्री नहीं लगाते हैं। तो जीरो डिग्री केल्विन होता है माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह डिग्री सेल्सियस, यही न्यूनतम संभव ताप है। यदि केल्विन, यही कारण है कि केल्विन होता है इसका कभी नेगेटिव मान नहीं होता, क्योंकि न्यूनतम मान जो संभव तापमान होता है वो होता है माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह डिग्री सेल्सियस। दोस्तों इन्हीं के साथ हमारा आज का वीडियो समाप्त होता है और हमारा जो लूसेंट का सेवनटीन चैप्टर है Tapmiti यानी thermometry, यह समाप्त होता है। और अगले इसके लेक्चर में अपन जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है उससे संबंधित डिस्कस करेंगे और उससे अगले लेक्चर में हम इसके लूसेंट में जो न्यूमेरिकल दिए हुए हैं उनको निकालेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। जय हिंद दोस्तों।